हेलो दोस्तो नमस्ते कैसे हैं आप सब स्वागत है आपका मेरे स्रीनायन व्लोग चैनल में आज मैं आपकी रिले करके आए हूँ बहुत ही यूजफूल वीडियो जो की हर महीला प्रेसान रहती है फ्रीज में जो भी हम सामान रखते हैं और हमारी ये जो ट्रे होती है फ्रीज की स्लेफ वो जल्दी गंदा हो जाता है कुछ भी सामान रखने से फिर भी हम कितनी सफाई से रखें लेकिन जरूर हमको रोज साफ करना पड़ता है तो आपका टाइम भी बचेगा और महनत भी बचेगी तो उसके लिए हमने ये बनाई है ट्रे जो की बहुती जल्दी बन करके हो जाती है तैयर तो चलिए बनाना हम करते हैं शुरू ये आप ही अपने घर में जो सोपिंग बैग आते हैं जो बेकार समझे हम लोग फैक देते हैं और जो साड़ियों के जो कवार आते हैं जो क्लास्कें में पाक हो क्यात seguikum को भी हम फैक देते हैं आज के बाद जो आप ये वीडियो देखेंगे तो इनको आप फैकेंगे नहीं इससे हम बहुती अच्छी और यूजफूल चीज बनाने वाले हैं तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले इन थेलों को हम एक साइड से हम कट कर देंगे एक साइड से और इस एक साइड से बस दो साइड से इनको हम कर लेंगे कट इस तरह से हमको इस थेले को कट कर लेना है तीन हमें चाहिए और आप हमें चाहिए कोई प्लास्टिक या तो आप सारी वाला जो कवर आता वो ले सकते हैं या यह जो मार्के से हम अर्मारी में बिचाने के लिए लेकर के आते हैं यह मेरे पास कुछ बचे हुए पीस पड़े थे मैं इसी का इस्तमार करूंगी अब हमको चाहिए जो हम फ्रीज की हमारी जो ट्रे होती है इसके उपर हम लगाने के लिए अपना बनाएंगे ताकि हम सामार रखते हैं तो यह ट्रे जल्दी से गंदी ना हो रखने को तो हम यह कागच ऐसे भी कट करके लगा सकते हैं तरे पर लेकिन क्या होता जब हम सामान उठाते हैं रखते हैं तो यह साथ साथ फिसल जाते हैं तो इसलिए हम इसका खेले का यूज करेंगे और इसका हम कवर बनाएंगे तो जितनी बड़ी आपकी ट्रे है उतनी लंबाई और उतनी चोड़ाई में हमें तीन पीस कागज के कट कर लेने हैं पहले हम कागज कट करेंगे तीन पीस हमने कट कर लिए हैं फ्रीज में हमारे तीन स्लैप होते हैं तो उन्हें तीन कट कर लिए हैं जितने बड़ी त्रे हैं उतनी बड़े ही और यह जो कागच होता है अलमारे में बिछाने के लिए यह आप कहीं भी इसको यूज कर सकते हैं और यह बड़ी आसानी से किसी भी सोपर आपको मिल जाएगा और 30-40 में मिल जाता है तो एक मेटर म एक एक इंच चारो तरफ से बढ़ा करके इस थेले को हम कट कर लेंगे एक एक इंच चारो तरफ से हम छोड़ेंगे और इसको हम अच्छे से कट कर लेंगे थेला भी हमने कट कर लिया है जितना बड़ा कागज हमने कट किया था अब हमको इसको थेला है जो हमने एक्स्ट्रा छोड़ा है उसको इस तरह से मोड़ते हुए हम इस कागज के उपर पतली से केनारे पर शिलाई लगा देंगे अगर हम कागज पर चलाएंगे तो साथ शिलाई ना भी चल पाए तो इसलिए हमने ये एक्स्ट्रा कट किया है और इसको इस तरह से मोड़के चारत प्रप से हम इंकी शिलाई कर लेने तो मैं शिलाई करके आपको दिखाती हूँ ये देखें सिलाई हमने लगा है और इतनी अच्छे से सिलाई हमारे लग करके तयार हो गए है और कितने अच्छे कावर हमारे बन करके हो गए है तयार अगर चलाई में आपको कोई भी दिकत आए तो पहले आप पीनप कर लीजिए उसके बाद इसको इस तरह से किनारी मोड़ते हुए चार उत्रत से चिन दीजिए और इतनी आसाने से चिन जाता है और इतना अच्छा बिना एक भी रुपए खर्च के हुए हैं हमने अपने फ्र हो गए हैं अब हम जो भी सामान रखेंगे उससे हमारी ट्रे गंदी नहीं होगी फ्रीज का जो श्लैप है वो गंदा नहीं होगा और हम इनको अच्छे से वोस्पी कर सकते हैं और देखे देखने में भी कितना सुन्दर लग रहा है और इतनी आसानी से ये बन जाता है पां बना करके कर लिया है तयाष तो मुझे आप कमेंट में जिरूर बताएगा आपको मेरा ये आइडिया आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा आप मैं वीडियो को यहीं पर खतम करती हूँ और अगर आपको पसंद आयो तो प्लीज लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा मिलती हूँ मैं आपको एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई